हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू हेल्फ और टीचेस यूटूब चैनल दोस्तों इससे पहले हमने एक वीडियो बनाया था कि पाया भूत साचनी के जो माक्स हैं उसको ऑनलाइन किस तरह से भरना है उस वीडियो को आप लोगों ने बहुत पसंद किया हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया इसलिए सबसे पहले तो मैं आपसे आपको ठैंक्स कहना चाता हूँ और आगे भी हम इसी तरह के वीडियो लाते रहेंगे ये जो वीडियो है, ये एक question answer वीडियो है हमने जो पहले वीडियो बनाया था उसमें हमें बहुत सारे comments मिले जो भी marks भरने के related problems आ रहे थे उसके बारे में हमें सवालात मिले उन सवालों में से कुछ सवालों के जवाब हम इस वीडियो में देने की कोशिश करेंगे तो सबसे पहले देखते हैं कि कौन-कौन से सवालात हैं फिर वीडियो को शुरू करते हैं यहाँ पर हम सबसे पहले यह सवाल लेंगे कि बहुत से teachers ने यह हमें पूचा है कि teachers ID की जगा पे हमें क्या enter करना है शालार्थ ID उनको पता नहीं है तो वो कैसे पता करना है वो हम देखेंगे उसके बाद दूसरा सवाल था कि marks भरते वक्त अगर गलती से गलत entry हो जाए तो क्या mark को correct कर सकते हैं वापिस से दुबारा भर सकते हैं तो वो भी हम देखेंगे उसके अलावा क्या एक teacher हर class के students के यहने जितने भी class हैं उन सब के एक ही teacher mark भर सकता है क्या वो भी हम सवाल देखेंगे और उसके अलावा कुछ technical problems हैं जैसे के teachers के शालात ID डालने के बाद accept नहीं हो रहे हैं और उसके अलावा कुछ लोगों का ऐसा problem है कि student जितने उनके school में student है उनके पूरे नाम वाँ पे show नहीं हो रहे हैं तो वो भी हम देखेंगे और कुछ class के marks याने 5th और 8th के English के जो 3rd language है उसके marks पायाभूत के जो paper मिले थे उसमें अलग हैं और Swift chat application में mark भरते time वो अलग दिशो हो रहे हैं तो ये सब technical problem जो हैं उसके बारे में भी हम बात करेंगे और ये जो technical problems हैं आश्री शासन का जो पायाभूत साचनी का लेटर अपने को मिला हुआ था उसमें यहां पे जो नीचे contact number दिया हुआ है technical help के लिए उनसे बात करने के बाद हम उनसे वालों के जवाबात आपको दे रहे हैं तो वीडियो को पूरा देखिए तो चलिए ज़्यादा time ने लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं तो सबसे पहला सवाल देखते हैं कि teacher ID के जगे पे हमें क्या डालना है तो MPSP के तरफ से हमें जो PDF मिली वी है उस पे यहां पे साफ साफ लिखा हुआ है कि जो हमें teacher ID डालनी है वो यहां पे आप देख सकते हैं शिक्षक code example 02DED से शुरू होने वाला यह जो है शालार्ट ID है अब कुछ लोगों को शालार्ट ID अपना मालूम नहीं है तो कैसे मालूम कर सकते हैं वो हम बता देते हैं कि जो भी आपकी payment forward करते हैं उनको आपका शालार्ट ID पता होता है तो आप उनसे contact करके शालार्ट ID मालूम कर सकते हैं दूसरा सवाल देखते हैं दूसरा सवाल जो हम देखेंगे कि अगर गलती से by mistake कुछ marks गलत इसमें entry हुई हो तो उसको हम किस तरह से correct कर सकते हैं तो सबसे पहले तो आपको यहां पर होम मेनू लेना है अब यहां पर मैं होम मेनू लेता हूं और उसके बाद record student performance अब उसके बाद सिलेक्टर response पर जाके आपको class सिलेक्ट करनी है जैसे मैं आपको बता देता हूं कि 5th class के जो है मैंने marks आपको भरके बताया था तो वही class को वापिस से दुबारा लेता हूं अब यहां पर उर्दू first language ही सिलेक्ट करता हूं अब यहां पर मैंने यह इन students के marks भरे हुए हैं अब मैं आपको बताने के लिए दुबारा आप यहां पर completed यहां पर शो हो रहा है स्टूडन का अगर गलती से समझ लो इसमें ही marks की रॉंग इंट्री हुई हो तो वापिस से उस स्टूडन को सेलेक्ट करना है मैं यहां पर फर्स्ट को ले लेता हूं इसको अब वह completed है फिर भी उसको मैं यहां पर दुबारा ले लेता हूं आप यहां पर देख सकते हैं completed लिखा हुआ है लेकिन वापिस से मैं उसको लिया हूं तो वापिस उसको फिर start से हमें मार्क भरने होते हैं तो मैं यहां पर present करता हूं अब present करने के बाद question number one यहां पर लिखा हुआ है तो उसको जितने marks थे वह मैं यहां पर ले लेता हूं 3 3 उसके बाद 3 तो जो भी मार्क्स आपके रॉंग हुए हैं उस स्टूडन को सिलेक्ट करके दुबारा उसके शुरुवात से मार्क्स आपको भरने हैं अब यहां पर देख सकते हैं कि इसके मार्क्स मैंने वापिस से दुबारा भर दिया हूँ तो इस तरह से आप अगर कुछ गलती हुई होगी तो वापिस उस स्टूडन को सिलेक्ट कर सकते हैं और पहले क्वेश्चन से उसके मार्क्स भर सकते हैं अब यहां पर मैंने इस स्टूडन के मार्क्स आपको भर कर बताया हूँ अब यह फर्स्ट जो स्टूडन लिया था मैंने इसका कम्प्लीट हो चुका है रिकॉर्ड पर्फॉर्मंस ओफ अधर स्टूडन यहां पर शो हो रहा है आप यहां पर देख सकते हैं वही कम्प्लीटेड ही है लेकिन दुबारा से मैंने उसको मार्क्स भर दिया हूँ तो इस तरह आपको भी अगर कुछ रॉंग इंट्री हुई होगी तो आप यहां से उसको करेक्शन कर सकते हैं अब देखते हैं अगला next question अब अगला question देखते हैं क्या एक teacher हर class के students के marks भर सकता है या नहीं तो उसके लिए मैं आपको यहां बताना चाहता हूँ कि marks भरते वक्त आपके शालार तडी यहां पर register होते हैं तो जो class आपके पास है वही class के marks आप भरेंगे तो अच्छा होगा तो जो marks VS के तक पहुंचेंगे यानि यह चैट बोट में जाएंगे वह आपके शालार तडी से जाएंगे अगर कुछ technical reason होगा तो आप वह marks भर सकते हैं लेकिन जो class जिस teacher के पास है उसी class के teachers ने वह marks भरा हुआ अच्छा होगा अब बढ़ते हैं अगले question के तरफ जो technical questions है जैसे के fifth standard का जो third language है English उसके marks पाया भूत चाचनी पेपर में अलग थे और यहां पे स्विफ्ट चैट application में अलग शो हो रहे हैं तो यह technical reason है उसके अलावा जो eight की class है उसका भी सेम प्रॉब्लम है तो इस तरह के जो technical reasons है वह दो या तीन दिन में उसको solve किया जाएगा तो उपर से ऐसा कहा गया है कि आप उसको उसके marks ना भरें वह दो तीन दिन के बाद update होगा उसके बाद वह correction हो जाएगा फिर आप वहां से marks भर सकते हैं कि अब यहां पर और एक बात मैं बताना चाहता हूं कि कुछ टीचर्स के जो है वह शालार्ट इडी वहां पर एक्सेप नहीं हो रहे हैं तो वहां उनका भी टेकनिकल प्रॉब्लम है क्योंकि आपके शालार्ट इडी उस स्कूल के यूडायस के साथ सिंक नहीं हुए है इस तरह से कुछ स्टूडन्ट जो शो नहीं हो रहे हैं क्यूंकि सरल पॉर्टल का जो डाटा है वह थोड़ा पुराना इनके पास आया हुआ है इस वज़े से यह प्रॉब्लम आ रहा है तो वह भी काम 2-3 दिन के बाद हो जाएगा अब और एक बात यहां पर मैं बताना चाहत है तो उसका लेटर और उसके मैनिवल आपको मिल जाएगा एक 2-3 दिन के बाद तो आप वेट कर सकते हैं और जिन स्टूडन्स के शो हो रहे हैं और उनके मार्क्स भी बराबर शो हो रहे हैं तो उनके मार्क्स आप भरकर आपका वर्क कंप्लीट कीजिए जहां पे कुछ प आपके टीचेस के साथ शेर कीजिए और आगे इसी तरह के वीडियो को देखने रहने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू फॉर वाचिंग